जो अनुमान है उसके हिसाब से आय में 23 परसेंट की ग्रोथ आप देख सकेंगे। जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स है वो 17 परसेंट से बढ़कर आ सकता है। जो एफएमसीजी का कंपोनेंट है उसके चलते मार्जिन थोड़े से दबाव में होंगे, लेकिन प्रॉफिट 14 परसेंट से बढ़ के आएगा। आप इंटरेस्टिंग और मोस्ट इंपॉर्टेंट सिगरेट वॉल्यूम्स का जो एक्सपेक्टेशन है वो 13 से 15 परसेंट का है इस बार। पिछली बार भी था, कंपनी ने आउट परफॉर्म किया था, एक्सपेक्टेशन है कि इस बार भी आउट परफॉर्मेंस आ सकती है जब सिगरेट वॉल्यूम की बात आती है। तो वहाँ का अगर मार्जिन और एबिट देखें तो वहाँ भी 19 परसेंट की ग्रोथ की एक्सपेक्टेशन है। एफएमसीजी कंपनीज में हम देख रहे हैं कि मार्जिन दबाव में, क्योंकि कमोडिटी के प्राइसेस काफ़ी फ्लक्चुएट हुए थे, काफ़ी उतार चढ़ाव था, तो उसी के चलते ओवरऑल मार्जिन पे हल्का सा दबाव होगा, लेकिन फिर भी एफएमसीजी की जो आय है वो 12 परसेंट से इस बार बढ़कर आएगी। हालाँकि ये भी अनुमान है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, मतलब पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर में मार्जिन थोड़े से बेटर आपको एफएमसीजी में आते दिखेंगे। होटल और पेपर सेगमेंट में भी इस बार एक्सपेक्टेशन है कि बढ़िया ग्रोथ होगी, तो नज़र रखनी है। जो डीमर्जर इनकी भी बात हो रही है, होटल अलग करेंगे, पेपर अलग करेंगे, तो वहाँ पे क्या मैनेजमेंट की कमेंट्री आती है। स्टॉक में बहुत मोमेंटम है, 55 परसेंट इस साल अपटिक दिखा है स्टॉक में। वैल्यूएशन जो 15-16 के थे अब वो बढ़कर 22-23 के हो गए, लेकिन दूसरी कंपनी से काफ़ी डिस्काउंट पर।